Hello divine family, welcome back to the channel. आप सब कैसे हैं? I hope आप सब बहुत अच्छे हैं, डिवाइनली ब्लेस्ड हैं, टोटली सेफ और सिक्योर हैं। फ्रेंड्स, आज का डाउनलोड मैं आप सबके साथ शेयर करूं, बट उससे पहले मैं ग्रैटिट्यूड करना चाहती हूं, उन सबके नेम्स शाउट आउट करना चाहती हूं जिन्होंने मेरे लिए सुपर thanks का गिफ्ट भेजा, ठीक है? क्योंकि आपको पता है कि मैं सारी रीडिंग ग्रैटिट्यूड के साथ ही शुरू करती हूँ, ओके? एंड ये बहुत पॉजिटिवली वर्क करता है हमारी लाइफ में, ठीक है? सो मैं आप सबको भी सजेस्ट करूँगी कि हर काम you know gratitude के साथ शुरू करें, ठीक है? ईश्वर का धन्यवाद करके फिर आप हर काम शुरू करें, राइट? सो सबसे पहला नेम आ रहा है nature beauty, thank you so much, thanks a lot. Waseem Khan, thank you so much, thanks a lot. Krishan Yadav, thank you so much, thanks a lot. Banni Maan from UK, London, thank you so much, thanks a lot. Trishakti, thank you, thanks a lot. Sushma Kumari once again, thank you, thanks a lot Sushma. Servo, thank you, thanks a lot. Kalyan Sundaram, thank you, thanks a lot. Veerpal Kaur, thank you, thanks a lot. Kishore Singh once again, thank you so much, thanks a lot. Shirish Deshpande, thank you so much, thanks a lot. Arun Yadav and Anita Yadav, thank you, thank you so much. Lady G 9376, Geeta Kaur from UK, London, thank you so much, thanks a lot. Nandini Panukar, thank you, thank you Nandini. Navyaksh once again, thank you so much, thanks a lot. Ruchi Sharma once again, thank you Ruchi, thanks a lot. So friends, thank you so much, आप सब ने इतना सारा प्यार मेरे लिए शो किया एंड uh, आप सबका जो अप्रिसिएशन है, आप सबका जो ये स्वीट जेस्चर है, ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा कीमती है and it is really very much close to my heart. Thank you so much friends. और मैं आप सबके लिए ये पॉजिटिव एनर्जी रेसिप्रोकेट कर रही हूँ। मैं चाहती हूँ आप सबके जीवन में अपार धन वर्षा हो और जितनी उदारता आपके अंदर है, ठीक है, ईश्वरीय शक्तियाँ, दिव्य शक्तियाँ, उतनी ही उदारता आप सबके लिए दिखाएं। सो फ्रेंड्स, आते हैं आज के डाउनलोड पर। आज का डाउनलोड जिस किसी के लिए भी आ रहा है, आ, सबसे पहली चीज़ तो जो मुझे सुनाई दे रही है, आ, कुछ वर्ड्स मुझे सुनाई दे रहे हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी, ठीक है। I am listening blessings after blessings after blessings, ठीक है। आपके पास थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई होकर के ब्लेसिंग्स आ रही हैं, ठीक है, three times more powerful blessings, okay. And आप बहुत ज़्यादा वर्सेटाइल हैं, ठीक है, बहुत वर्सेटाइल हैं, हर फन मौला हैं, ठीक है। हर क्षेत्र में हो सकता है आप मल्टी टैलेंटेड हैं, जिस किसी की भी एनर्जी मैं आज पिक कर रही हूँ। आपकी प्रेजेंस अपने आप में एक दिव्यता है, एक दैवीय शक्ति है, ठीक है? आप अपने आप में एक चलते फिरते देवी या देवता हैं, राइट? सो फ्रेंड्स, ये डाउनलोड हर किसी के लिए नहीं है। सो, ये बहुत स्पेसिफिक पर्सन के लिए आ रहा है। बहुत पावरफुल एनर्जी मैं चैनलाइज कर रही हूँ। And please do not force this reading, ठीक है? अपने ऊपर इस चीज़ को ज़बरदस्ती फोर्स मत करिएगा। अगर ये आपके साथ रेजोनेट हो तभी इसको कंसिडर करिएगा, ठीक है? आप uh, इस संसार में चलते फिरते, ठीक है, इंसान के रूप में कोई you know देवीय शक्ति है, ओके? कोई ऐसी दिव्यता धारण करे हुए कोई इंसान मनुष्य के रूप में साक्षात दैवीय शक्ति, ठीक है? आपने ऑब्जर्व किया होगा कि आप जिस किसी के भी जीवन में प्रेजेंट होते हो उनके जीवन में प्रोग्रेस होना शुरू हो जाती है, ठीक है? उनका जीवन प्रगतिशील हो जाता है, राइट? सो आपको बताया जा रहा है कि यस, आप दैवीय शक्तियों को धारण करते हैं, आपके अंदर यस दैवीय शक्तियां वास करती हैं। एंड आप बहुत सारे लोगों के अंदर spiritual awakening you know trigger करते हो, लोगों की, लोगों को अच्छा बनने के लिए you know प्रेरित करती है आपकी एनर्जी। आप हो सकता है मुंह से उनको नहीं बोलते हो कि अच्छा बनो, अच्छे काम करो, लेकिन कोई भी व्यक्ति आपसे मिलने के बाद you know अच्छा बनना चाहता है, अपने आप से उस पर्सन के अंदर एक अच्छाई वास करने लगती है, अच्छाई का प्रकाश, अच्छाई की एक ज्योत उस पर्सन के अंदर जलना शुरू होती है। सो, इस वजह से कई लोग मैं आपके आसपास देख रही हूँ जो आपको अपना सोलमेट समझते हैं, जो आपको अपना ट्विन फ्लेम पार्टनर समझते हैं, राइट? सो कुछ ऐसे लोग जो आपकी एनर्जी से इतना ज़्यादा ऑब्सेस्ड हैं, इतना ज़्यादा ट्रिगर्ड हैं इन अ पॉजिटिव वे। आपकी एनर्जी कुछ ऐसी है कि जो कोई भी आपके आसपास रहता है, ठीक है, जब भी आपके अराउंड कोई पर्सन होता है तो उसको ऐसा फील होता है जैसे कि वो किसी मेडिटेशन में है, ठीक है, किसी ध्यान में, किसी तपस्या में लीन है। इतनी ज़्यादा आत्मिक शांति आपके आसपास you know person feel करते हैं, लोग फील करते हैं, ओके? तो कुछ ऐसी पावरफुल पॉजिटिव एनर्जी आप कैरी करते हो, कुछ ऐसी दैवीय शक्ति आप कैरी करते हो, ठीक है। आप में से हो सकता है किसी का name B E A in letters से एंड होता हो, राइट? सो ये मैसेज आ रहा है। और हो सकता है पर्पल कलर आपका फेवरेट कलर हो, या फिर हो सकता है आपने आज पर्पल कलर पहन रखा हो, राइट? सो आप एक रॉयल्टी हैं, ठीक है, आप पास्ट लाइफ रॉयल्टी हैं और आप दिव्यता को धारण करते हैं। जो दिव्य एनर्जी है, पॉजिटिव एनर्जी है, वो आप धारण करते हैं। और आपके लिए चैनलाइज्ड मैसेज आ रहा है कि आप जो कुछ भी लिखते हैं Whatever you write turns to gold, ठीक है। आप जो कुछ भी लिखते हो, आपके जो शब्द हैं वो स्वर्ण अक्षर बन जाते हैं, ठीक है। बेसिकली वो इतने ज़्यादा प्रभावशाली बन जाते हैं। आपके आ, बोले हुए वर्ड, आपके लिखे हुए शब्द बहुत ज़्यादा प्रभावशाली होते हैं। हो सकता है आप कोई राइटर हो, पॉसिबल है कि आप कोई पोएट हो, कोई ऑथर हो, हो सकता है आपने कोई बुक लिखी हो या किसी भी तरह से आप कोई राइटर हो, राइट। सो आपके जो लिखे हुए वर्ड्स हैं वो अपने आप में बहुत ज़्यादा प्रभाव लोगों पर डालते हैं, ठीक है। बहुत मेडिटेशनल एनर्जी है जो मैं चैनलाइज कर रही हूँ। आपकी एनर्जी के आसपास लोग आके ना बहुत ज़्यादा शांत फील करते हैं। एक फ्रेशनेस है आपकी एनर्जी में जो लोगों को बहुत ज़्यादा काम डाउन कर देती है, बहुत ज़्यादा रिलैक्स कर देती है, ठीक है। आ, उनको ऐसा फील कराती है जैसे कि वो कोई मेडिटेशन कर रहे हैं, राइट। सो बहुत ही ज़्यादा आपकी एनर्जी से कोई प्रभावित है और वो आपको अपना ट्विन फ्लेम मानते हैं, ठीक है। वो आपको अपना सोलमेट मानते हैं, राइट। तो आपको बता दूं कि कई बार ऐसा होता है कि जो दिव्य शक्तियां होती हैं, जो दिव्य आत्माएं होती हैं, उनका एनीवेज हर आत्मा से कनेक्शन होता है, ठीक है। जो हर मनुष्य के अंदर इस संसार में एक आत्मा वास करती है, ठीक है, डेफिनेटली उसका दिव्य शक्ति से, दिव्य आत्मा से डेफिनेटली उसका कनेक्शन होता है और क्योंकि वो उन्हीं का अंश होते हैं, राइट। सो आपको कई बार हो सकता है लोग अपना ट्विन फ्लेम मानते हो और एक नहीं, मुझे लगता है छः सात लोग आपको अपना ट्विन फ्लेम मानते हैं, आपको अपना सोलमेट मानते हैं। उनको ऐसा फील होता है कि जैसे कि वो आपसे पहले भी कभी मिल चुके हैं, ठीक है। आपके आपसे उनको कुछ फेमिलियरिटी फील होती है, ठीक है। उन, उनको ऐसा फील होता है कि पहली बार मिलने पर भी ऐसा लगता है कि आपसे वो पहले भी मिल चुके हैं। सो डेफिनेटली अगर आपको ऐसा कई बार लोग बोलते हैं कि वो आपसे पहले भी मिल चुके हैं, you know ऐसा लग ही नहीं रहा कि आप कभी उनसे मिले नहीं हो, तो ये डेफिनेटली सबसे बड़ा साइन है कि आप ही वो पर्सन हैं जो दैवीय ऊर्जा को कैरी कर रहे हैं और आप चलते फिरते इस संसार में एक दिव्य शक्ति है, एक दिव्य आत्मा है। ओके, सो बाय डिफ़ॉल्ट लोगों को स्वाभाविक है ये लगना कि आप से उनका गहरा कुछ कनेक्शन है। ओके, सो आपको बोला जा रहा है कि आपको अपनी बाउंड्रीज को फर्म रखना है एंड आप डेफिनेटली इस संसार में you know लोगों की स्पिरिचुअल अवेकनिंग करवाने के लिए ही आए हो, ठीक है।
इस संसार में जो भी मनुष्य हैं, उनके अंदर जो आत्माएँ हैं, ठीक है, जो दिव्य शक्तियों का अंश है, उनको जागरूक करना, उनकी आध्यात्मिक पावर्स की जागृति, ठीक है, उनकी आध्यात्मिक पावर्स को जगाना, ये आपका मेन मकसद है इस संसार में। और इसीलिए लोग आपसे डेफिनेटली अवेकन होने के बाद वो आपसे एक गहरा नाता, एक गहरा कनेक्शन फील करते हैं, ठीक है, वो आप पर अपना अधिकार फील करते हैं। वो ऐसा फील करते हैं कि शायद आप उनके कभी लाइफ पार्टनर रहे हो या आपका उनसे कुछ गहरा नाता है, ठीक है। सो ऐसा कुछ मैसेज आ रहा है यहाँ पे, कोई डाउनलोड है कि लगभग सिक्स टू सेवन लोग ऐसा फील कर रहे हैं और आप डेफिनेटली बहुत पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करते हो अपनी तरफ। आपके अराउंड नेगेटिव एनर्जीज रुक ही नहीं सकती, ठीक है, आपके अराउंड नेगेटिव एनर्जीज टिक ही नहीं सकती। लेकिन इससे पहले आप अपने इस लाइफ पर्पस को पहचानते, अपने अंदर की दिव्य शक्तियों को पहचानते, आपने भी बहुत ज़्यादा you know darkness झेली है, बहुत ज़्यादा अंधकार आपने झेला है, ताकि आपकी पहले स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो सके, राइट। आप उस चीज़ से अवेयर हो सको, आप अपनी खुद की जो दिव्य शक्तियाँ आपने धारण करी हुई हैं आप उससे अवेयर हो सको। इस वजह से आपको ऐसे लोगों के बीच में रखा गया जो नार्सिसिस्ट हैं। हो सकता है आपके पार्टनर नार्सिसिस्ट हो, हो सकता है आपके around you know family members narcissist हो, ठीक है, कोई भी हो सकता है फ्रेंड्स, ओके, आपके अराउंड। सो नार्सिसिस्ट वो लोग होते हैं जो आ, सिर्फ you know self obsessed होते हैं, सिर्फ अपने बारे में सोचना पसंद करते हैं। In a way they are like एक सेल्फिश टाइप का उनका माइंडसेट होता है। सो, uh, हो सकता है आपने ऐसा कुछ झेला हो, लेकिन आपको बताया जा रहा है कि आपने ये सब कुछ इसलिए झेला है ताकि आप अपने लाइफ पर्पस को फॉलो कर सको, ताकि आप अपने लाइफ पर्पस को पहचान सको, आपकी आत्मा की जागृति हो सके, आपके अंदर जो दिव्य ऊर्जा थी, ठीक है, जिसको आप पहचान नहीं पा रहे थे, जिस जो इन अ वे एक्टिवेटेड नहीं थी, ठीक है, उसको एक्टिवेट करने के लिए इस तरह की चीज़ों को आपके अराउंड you know लाया गया और आपको इस तरह के चैलेंजेस से you know आमना सामना करवाया गया, राइट। और आपने डेफिनेटली बखूबी uh, उन चैलेंजेस को ओवरकम किया है एंड अब आप पूरी तरह से अपने you know उस पावर को जागृत कर चुके हो, आप उस दिव्य शक्ति को अपने अंदर uh, पूरी तरह से एक्टिवेट कर चुके हो। सो ये मैसेज आ रहा है बहुत स्ट्रॉन्ग, राइट। आप इस संसार में चलते फिरते, ठीक है, मनुष्य के रूप में एक दैवीय शक्ति है जिससे कई लोगों का फायदा होता है, ठीक है। आपकी ऊर्जा से बहुत लोगों को बेनिफिट होता है, आपकी ऊर्जा से बहुत लोगों को You know एक डीप हीलिंग उनको मिलती है। एंड आपका जो लाइफ पर्पस है आप उसको uh, बहुत ईमानदारी से फॉलो कर रहे हो। या सो, इससे पहले मैं ये रीडिंग स्टार्ट करूँ, मैं आप सबको हीलिंग प्रोवाइड करना चाहूँगी। मैं चाहती हूँ आप लोग के आसपास अगर कोई भी नेगेटिव एनर्जी हो, ठीक है, सो वो बैकफायर होनी चाहिए। प्लीज़ क्लेंस करिए मेरे कलेक्टिव्स के जीवन से सारी नेगेटिव एनर्जीज़ को आउट करिए। कोई भी नेगेटिव एनर्जी अगर उनके आसपास रहने की कोशिश कर रही हो तो उसको वापस वहीं फेंक दिया जाए। सो उस नेगेटिव एनर्जी को वापस वहीं फेंक दिया जाए जहां से वो आई हो। Send it back to sender immediately, right? So देखते हैं आपके लिए आज क्या मैसेज आ रहा है। ओके, ट्रांसफॉर्म स्पिरिट्स, क्या मैसेज है मेरे कलेक्टिव्स के लिए? ओके, ठीक है। हम्म, वाह, ट्रांसफॉर्म योर लाइफ। आपको बोला जा रहा है चीज़ों को पर्सनली लेना बंद करिए, ठीक है। अगर आपको कोई कुछ भी बोलता है, ठीक है, उस चीज़ को let go करिए। कोई भी बात आपको अफेक्ट नहीं कर सकती, किसी की बात आपसे चिपक नहीं सकती, ठीक है। उनकी बात उनके पास ही बैकफायर हो जाएगी। जो भी उनके थॉट्स हैं, उनके विचार हैं, उनकी बातें हैं, जो भी उनके गलत इंटेंशंस हैं, ठीक है, वो उनके पास बैकफायर होंगे। जो कोई भी आपके लिए गलत बोलेगा, ठीक है, वो सारी चीज़ें उनके ऊपर ही अप्लाई होंगी, राइट? सो आपको बोला जा रहा है आप उन चीज़ों पर फोकस करना बंद करिए और आप अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करिए, ठीक है। आपकी लाइफ ट्रांसफॉर्म हो रही है, मुझे दिख रहा है। या हो सकता है आप रिसेंटली कहीं किसी बीच पर जाने वाले हैं, कहीं कोई ट्रैवलिंग में देख रही हूँ, ठीक है। पॉसिबल है कि कोई बीच के आसपास जाने का, ट्रैवल करने का प्लान कर रहा है। Become a white magician, या सो पॉजिटिव एनर्जी पर वर्क करना शुरू करिए, मैनिफेस्टेशन पावर्स अपनी स्ट्रॉन्ग करिए। All the magic you possess is based on your word. Yes, so हो सकता है आपके जो वर्ड्स हैं वो बहुत मैजिकल हैं, ठीक है। जो शब्द आप बोलते हो, मैंने आपको बताया ना, आप जो कुछ भी लिखते हो, whatever you write turns to gold and whatever you speak turns to gold. तो आपके जो शब्द हैं वो अपने आप में एक मैजिक है, अपने आप में मैनिफेस्टेशन पावर्स को कैरी करते हैं। तो अपने शब्दों से सिर्फ वही बोलना है जो आप मैनिफेस्ट करना चाहते हो। आपके जो शब्द हैं वो इतने ज़्यादा पावरफुल हैं कि वो अपने आप में मैनिफेस्टेशन पावर्स कैरी करते हैं, ठीक है। वाणी सिद्धि की बात हो रही है यहाँ पे।
मैंने आपको एक और रीडिंग में बताया था कि किसी के पास वाणी सिद्धि है, सो डेफिनेटली आप दैवीय शक्ति हैं, ठीक है। आप चलते फिरते इस संसार में मनुष्य के रूप में एक दैवीय ऊर्जा है, दैवीय शक्ति है, ठीक है, जो अपने आप में एक मिरेकल से कम नहीं है, अपने आप में एक चमत्कार से कम नहीं है, ठीक है। तो आपके जो शब्द है, आप अपने आप में एक पूरा चमत्कार हैं। तो आपकी हर चीज़ मैजिक है, everything about you is magic. तो जो कोई भी व्यक्ति लॉजिक के साथ इन चीज़ों को सोचता है उसके लिए ये सारी चीज़ें यू नो नल वॉइड हो जाती हैं, उस पर्सन के ऊपर ये चीज़ें एप्लीकेबल नहीं होती हैं। सो ये एक फॉर्मूला है, जहाँ कहीं पर भी आप लॉजिक लगाओगे वहाँ पे एक डाउट आ जाता है, ठीक है, एक डाउटफुल कंडीशन आ जाती है जहाँ पे मैनिफेस्टेशन नल वॉइड हो जाता है, ठीक है। इसका मतलब है कि या तो आप डाउटफुल सिचुएशन में रहिए और या तो फिर आप uh, ईश्वर के चमत्कारों में बिलीव करिए, राइट। सो दोनों में से कोई एक रास्ता आपको चुनना पड़ेगा। एंड uh, अगर आप लॉजिकली सोचते हो इन चीज़ों को तो मैनिफेस्टेशंस का कोई मतलब नहीं है, राइट। तो आपको बोला जा रहा है कि आप चलते फिरते एक मैजिक हैं, अपने आप में एक चमत्कार है, एक मिरेकल है। आपके वर्ड्स में बहुत ज़्यादा पावर है, आप जो भी चीज़ें बोलते हो वो मैनिफेस्ट हो जाता है, ठीक है। आपको वाणी सिद्धि प्राप्त है। या या सो आपको डेफिनेटली यहाँ पे कंफर्मेशन आया है कि आपको डेफिनेटली वाणी सिद्धि प्राप्त है, ठीक है। Stay in the present moment, या okay, keep your attention on today and stay in the present moment. This is the beginning of new understanding and new dream. या सो आपको बोला जा रहा है, आप I am sensing कि आपके आसपास you know हो सकता है आपने आज, आई एम चैनलाइजिंग कि आज हो सकता है आपने you know अपने अराउंड कोई वाइट फ्लावर्स देखे हैं, कुछ white flowers, white rose, and I can also see कि हो सकता है आप में से कोई उन प्लांट्स से प्यार कर रहा था, उन फ्लावर्स को बहुत प्यार से टच कर रहा था, ठीक है। आपके अराउंड बटरफ्लाइज भी मुझे दिख रही हैं, ठीक है। ट्रांसफॉर्मेशन, आपके जीवन में बहुत बड़े बदलाव हो रहे हैं, ठीक है, बहुत बड़े चेंजेस हो रहे हैं। रिप्लेस फियर विद लव। अब आपके जीवन में जो डर था, ठीक है, एक जो भ्रम की स्थिति थी, एक डर था, एक डार्कनेस थी, जो चैलेंजेस आपने फेस किए, ठीक है, आपने जो साइकिक अटैक्स झेले और फैमिली के बिट्रेल्स आपने झेले, आपकी फैमिली ने आपके साथ धोखे किए, ठीक है। हो सकता है फैमिली में कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने आपके ऊपर कुछ गंदी काली क्रियाएं वगैरह करी, ठीक है, साइकिक अटैक्स किए, स्पिरिचुअल अटैक्स किए, ओके।
तो वो जो एक फियर था, एक भ्रम की जो स्थिति थी, उसको अब रिप्लेस करना है, ठीक है? उसमें, उस जगह पे, उस डर की जगह पे इतना ज़्यादा प्रेम भर देना है, इतना ज़्यादा, इतना सारा प्यार भर देना है, ठीक है? आपको सेल्फ लव सीखना है। और मैं देख रही हूँ कि आप में से बहुत सारे लोग सेल्फ लव सीख रहे हैं, राइट? एंड आप लोग ग्लो कर रहे हैं, आप लोग अपना ध्यान रख रहे हैं, प्लांट्स का ध्यान रख रहे हैं, पेड़ पौधों से, पशु पक्षियों से सबसे प्यार कर रहे हैं और आप अपना भी बहुत ज़्यादा ध्यान रख रहे हैं, जिसकी वजह से आप ग्लो कर रहे हैं, ठीक है? मेजर ग्लो अप मैं देख रही हूँ आपके अराउंड, ठीक है? आपका एक ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। बटरफ्लाइज इंडिकेट कर रही हैं कि आपके जीवन में, ठीक है, मेजर मेजर ग्लो अप हो रहा है। एंड यहाँ पे हम्म या आप में से कुछ लोगों का थर्ड आई चक्रा एक्टिव है, ठीक है? I can see, या आपको डेफिनेटली कोई ना कोई सिद्धि प्राप्त है, राइट? आपको दिख रहे हैं बटरफ्लाइज। सो आपके राउंड में देख रही हूँ कि बहुत सारे ट्रांसफॉर्मेशंस हो रहे हैं। एंड I can see कि आप आ, आपके बैकग्राउंड में, ठीक है, आ, आपके पीठ पीछे लोग आपके बारे में बहुत ज़्यादा बातें कर रहे हैं। आ, जो भी चीज़ें, जो बदलाव आपके जीवन में हो रहे हैं, जो पॉजिटिव चेंजेस आपके जीवन में हो रहे हैं, जो ट्रांसफॉर्मेशंस आपके जीवन में हो रहे हैं, ठीक है, आपकी हर एक चीज़ के बारे में बातें हो रही हैं, बहुत ज़्यादा बातें चल रही हैं, तरह तरह की बातें हो रही हैं, लेकिन अधिकतर you know लेकिन 95% बातें आपके लिए अच्छी बातें करी जा रही हैं, ठीक है। People are talking highly about you, आपके बारे में अच्छी अच्छी बातें हो रही है, ठीक है। सो, जिन लोगों ने आपको डार्क साइड में रखा, ठीक है, आपको हर्ट किया, आपके लाइफ में चैलेंजेस क्रिएट करे, फिलहाल वो लोग आपके you know changes को देख रहे हैं, आपके लाइफ में जो न्यू बिगनिंग्स आ रही हैं उसको देख रहे हैं। दे आर डेफिनेटली एस्टॉनिश्ड, ठीक है, वो लोग बहुत ज़्यादा शॉक्ड हैं, बहुत ज़्यादा सरप्राइज्ड हैं, मिक्स फीलिंग्स हैं, ठीक है। उनकी तरफ से आपको हो सकता है कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली है। एंड uh, ये चीज़ मुझे आ रही है कि यहाँ पे कुछ ऐसे लोग भी हैं आपके अराउंड जो ओके जो आपके बारे में बहुत बातें कर रहे हैं, ठीक है, हैवीली आप उनके माइंड में हैं। हम्म, या ओके, क्या मैसेज आ रहा है मेरे कलेक्टिव्स के लिए? क्या मैसेज आ रहा है मेरे कलेक्टिव्स के लिए? हम्म ओके पास्ट में आपको बहुत ज़्यादा डार्क में रखा गया, लेकिन आपसे अभी भी वो लोग you know आप पर नज़र रखते हैं। आपकी लाइफ में बहुत सारे चैलेंजेस क्रिएट करे गए, ठीक है? आपको बहुत ज़्यादा कठिन परिस्थिति में डाल दिया गया था, जिससे आप डेफिनेटली निकल चुके हो और ये लोग मैं देख रही हूँ आपकी लाइफ से आउट हो चुके हैं, ठीक है? ये लोग दूर हो चुके हैं, लेकिन ये लोग दूर होने के बावजूद अभी भी ये लोग आपकी लाइफ में you know नज़र रखते हैं, आपकी दूर से ही आपकी लाइफ पर पूरी तरह से you know spying करते हैं, स्टॉकिंग करते हैं, ठीक है, स्टॉक करते हैं आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। सो ये ऐसे लोग हैं जो आपसे सीक्रेटली कम्पीट करते हैं, ठीक है, ये अपनी लाइफ को आपकी लाइफ से कंटिन्यू कंपेयर करते हैं, ठीक है, लगातार अपनी लाइफ और आपकी लाइफ में कंपैरिजन करने में लगे रहते हैं, ठीक है। सो हम्म या लेट्स सी और क्या मैसेजेस हैं। ओके हम्म हम्म आपने इन लोगों को डिफीट किया है, ठीक है, आपने इन लोगों को आ, हराया है, या यूँ कहें कि आपने नहीं, ईश्वर ने इन लोगों को हराया है, ठीक है। हम्म ओके तो जो भी ये, ये जो लोग थे ना जिन्होंने आपके जीवन में ये कठिन सिचुएशन क्रिएट करी, ठीक है, आपने इन लोगों को डिफीट किया है और आपने डेफिनेटली इन लोगों से डिस्टेंस किया है, ठीक है, जिसकी वजह से ये लोग देख रहे हैं कि आप जीवन में बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रहे हो, ठीक है, आपको जीवन में आगे बढ़ते हुए ये लोग देख रहे हैं, ठीक है, कुछ आपके अंदर जो स्ट्रेंथ है वो भी इन लोगों को दिख रही है, ठीक है, आपके अंदर जो साहस है वो भी ये लोग देख रहे हैं। सो ये जो भी लोग हैं जिन्होंने आपकी लाइफ में चैलेंजेस वगैरह क्रिएट करे, ये लोग ऑब्जर्व कर रहे हैं कि आपने इन लोगों को डिफीट किया है और आप इन लोगों से बहुत ज़्यादा आगे जा चुके हो, ठीक है, एंड आपके पास जो स्ट्रेंथ है, ठीक है, इन्फिनिटी का साइन आप देखो इस स्ट्रेंथ के ऊपर, ठीक है, सो आपके पास जो है infinite amount of courage. So ये लोग अब ये सोच रहे हैं कि uh, आपके पास जो साहस है, जो करेज है, ठीक है, आपको हरा पाना असंभव है, ठीक है, आपके अंदर जो दिव्यता है, जो दैवीय शक्ति है, वो ये लोग डेफिनेटली ऑब्जर्व कर रहे हैं, ठीक है, ये आपकी जो स्ट्रेंथ है, ठीक है, उसको पहचान चुके हैं एंड हम्म अपने जीवन को आपके जीवन से कंपेयर करना इन लोगों का you know favourite काम है ओके जिसकी वजह से ये लोग बहुत ज़्यादा दुखी भी होते हैं, ठीक है? और उस दुख का कारण वो खुद होते हैं, स्वयं होते हैं। अपनी लाइफ पर फोकस नहीं है इन लोगों का, ठीक है? इनका मेन you know favourite काम है लाइफ को कंपेयर करना, अपनी लाइफ को दूसरों की लाइफ से कंपेयर करना, ठीक है? ये चीज़ इन लोगों के दुख का कारण है। ये लोग ये भी देख रहे हैं कि जो भी लड़ाई झगड़े हैं ना, वो आपके जीवन से आउट हो चुके हैं, जो भी ड्रामा था, जो इन लोगों ने ड्रामा क्रिएट करने की कोशिश करी थी आपके जीवन में, वो सब कुछ आपके जीवन से आउट हो चुका है। उनका कोई असर आपके जीवन पर नहीं दिख रहा है। एंड आप अपनी लाइफ में बहुत हैप्पी हो, ठीक है? हैप्पीनेस आपकी लाइफ में है। एंड uh, आप काफ़ी इंजॉय कर रहे हो शाइन uh, कर रहे हो। ये लोग आपकी ग्रोथ देख रहे हैं, ठीक है? आपकी प्रोग्रेस को ऑब्जर्व कर रहे हैं एंड आपकी हैप्पीनेस को ऑब्जर्व कर रहे हैं कि आप अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे हो, ठीक है? ये चीज़ देख देख कर ये लोग हो सकता है बहुत ज़्यादा परेशान हैं, डिप्रेस्ड हैं। और आपको बताया जा रहा है कि ऐसा इसलिए भी पॉसिबल हो पाया है क्योंकि आप अपनी बाउंड्रीज को लेकर के बहुत ज़्यादा फर्म रहे हो, ठीक है? आपने अपनी बाउंड्रीज को बहुत स्ट्रांग रखा है और आपके बारे में ये भी बातें हो रही हैं कि आप you know बहुत मुंहफट हो, बिल्कुल क्लियर बोलना पसंद करते हो, ठीक है? जो बात है उसको बहुत क्लियरली बेबाकी से you know clear वे में, स्पष्ट वे में उसको रखना पसंद करते हो, स्पष्ट वक्ता हो, ठीक है? हम्म राइट गलत को गलत बोलना आपका स्वभाव है, राइट? आपके बारे में ये बातें हो रही हैं। हम्म और आपको लेकर के इन लोगों ने भी डेफिनेटली बहुत ज़्यादा, ये जो भी, ये जो कोई भी लोग हैं ना जिन्होंने आपके अगेंस्ट ये चीज़ें करी हैं, ये जो गलत चीज़ें करी हैं और जो कॉन्स्टेंटली अपनी लाइफ को आपकी लाइफ से कंपेयर करते हैं, ठीक है, ये जो भी लोग हैं इनके मन में आपके लिए किसी भी तरह का कोई इमोशन नहीं है, ठीक है? इनके मन में आपके लिए कोई भावनाएं नहीं है, इमोशनलेस है, ठीक है? आपके लिए किसी भी प्रकार की कोई भावनाएं नहीं है इस पर्सन के मन में, ओके? मैं आपको राशियां बताऊंगी। हम्म लेकिन आपके जीवन में आपने अपनी जो बाउंड्रीज को फर्म किया है ना, आपने अपनी बात को बिल्कुल क्लियरली इन लोगों के सामने रखा है, जिसकी वजह से ईश्वर आपको ब्लेस कर रहे हैं। ईश्वर आपको सत्य के मार्ग पर चलने के लिए बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर रहे हैं, बहुत प्रसन्न है ईश्वर आपसे, और इसी वजह से करेंटली आप अपने जीवन में संतुष्ट हो, ठीक है? आप अपने जीवन से सेटिस्फाइड हो, जितना भी आपके पास होता है आप उससे हमेशा हैप्पी होते हो। आप कभी किसी के साथ अपनी लाइफ को कंपेयर नहीं करते हो। मैं देख रही हूँ बहुत कंटेंट व्यक्ति हो, बहुत संतुष्ट व्यक्ति हो, ठीक है?
स्टेबिलिटी आपके जीवन में आ रही है, ठीक है। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी मैं देख रही हूँ, एक आर्थिक रूप से आपके जीवन में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट आपकी तरफ आते हुए मैं देख रही हूँ, ठीक है। एंड सक्सेस देख रही हूँ, स्थिरता देख रही हूँ, ठीक है। स्टेबिलिटी फाइनेंशियली जो आपने कठिनाई झेली है पास्ट में, ठीक है, वो सारी चीज़ें अब पास्ट गॉन इज गॉन, ठीक है, पुरानी चीज़ें पास्ट में जो हो चुका वो हो चुका, लेकिन अब आपके जीवन में एक स्थिरता आती हुई मैं देख रही हूँ। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी जो ईश्वर खुद आपको दे रहे हैं, ईश्वर द्वारा दिए गए काम को आप कर रहे हो, ठीक है। ईश्वर ने आपको कोई कार्य सौंपा है और आप उनके दिए हुए कार्य को कर रहे हो, ये भी मुझे दिख रहा है। आप स्पिरिचुअल अवेकनिंग करते हो, ठीक है। आपका जो कार्य है वो साक्षात ईश्वर का दिया हुआ कार्य है, तो किसी की सामर्थ्य नहीं है, कोई इतना सक्षम नहीं है कि आपको उस कार्य से हटा सके। ईश्वर ने खुद आपको वो कार्य सौंपा है क्योंकि उन्होंने आपको उस लायक समझा है, ठीक है। तो आप ईश्वर के कार्य में लगे हुए हो। यहाँ पे ये मैसेज आ रहा है। जो राशियाँ आ रही हैं मैं आपको बता देती हूँ। सिंह राशि बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है यहाँ पे, ठीक है। सिंह राशि है, धनु राशि है, तुला राशि है, हम्म, वृष राशि भी है, मेष राशि है, कर्क है, कर्क राशि, मकर राशि, कन्या राशि, ठीक है, ओके, तुला राशि है, मिथुन राशि है, हम्म, कुंभ राशि भी है, कुंभ राशि भी है यहाँ, ठीक है। तो ये कुछ राशियां आ रही हैं यहाँ पे, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग राशियां हैं जो यहाँ पे आई हैं। हम्म, यस, कुछ यस आया है, ठीक है। अगर आप किसी बात को लेकर के कंफ्यूज थे, ठीक है, तो आपको बोला जा रहा है, you know, कोई फैसला लेना चाह रहे थे कि ये चीज़ करूँ ना करूँ, तो आपको बोला जा रहा है यस, ठीक है। Luck is on your side, yes. So हो सकता है आपको कहीं लेडी बग्स दिख रहे हों। अगर आपको रिसेंटली कहीं लेडी बग्स दिखे हैं तो yes, luck is on your side. हो सकता है कोई न्यू पेट्स लाया है, ठीक है, कोई आ, किसी को पेट्स का शौक है, राइट। आपको बोला जा रहा है कि luck is on your side, ठीक है, लक का साथ है, भाग्य आपका साथ दे रहा है। कम्युनिकेट करिए, ठीक है, compromise, forgive and work it out. या सो आपको बोला जा रहा है अगर आप आ, किसी रिश्ते को निभाना चाहते हो, ठीक है, अभी भी, तो आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहिए, ठीक है। कुछ जो गलतियां आपसे हुई आपको उन गलतियों को एक्सेप्ट करना चाहिए, और जो आपको लगता है कि आ, सामने वाले से कोई गलती हुई है तो उनको फॉरगिव करना चाहिए, उनको माफ़ करना चाहिए, और फिर रिश्ते को आपको निभाना चाहिए, ठीक है। सो कम्युनिकेट करने के लिए कहा जा रहा है। गार्जियन एंजल का कार्ड है यहाँ पे। A lost loved one watches over you, हो सकता है आपके कोई फैमिली मेंबर हैं जो अब इस दुनिया में नहीं है, ठीक है, वो आपके साथ रहते हैं, आप पर वॉच रखते हैं, ठीक है, आपको गाइड करते हैं, आपका मार्गदर्शन करते हैं। हो सकता है कोई न्यू पेट ला रहा है, ठीक है, और अगर आपके अभी जो कोई करंट पेट है तो आपको बोला जा रहा है कि आप अपने करंट पेट को और ज़्यादा प्यार दीजिए, ठीक है, give them more love, okay. So ये मैसेज आया है आपके लिए। Let's see spirits के क्या मैसेज हैं, एंजल्स के क्या मैसेज हैं आपके लिए। Let's see. Okay, guided to this one. Hmm. You are the first billionaire in the family. Yes, you are. बहुत ज़्यादा बड़ी सक्सेस आपकी तरफ आ रही है क्योंकि आप ईश्वर का बताया हुआ कार्य कर रहे हो, ठीक है। ईश्वर ने आपको किसी कार्य पर लगाया है एंड उन्होंने आपको चुना है उस कार्य के लिए, ठीक है। Whatever you touch sparks the current. Yes, आपके अंदर दैवीय ऊर्जा है, दैवीय शक्ति है, ठीक है। हो सकता है आप किसी वुडन चीज़ को भी टच करते हो तो भी उसमें you know current जैसा फील होता हो, कोई प्लास्टिक भी टच करते हो उसमें भी आपको स्पार्क जैसा फील होता हो, चिंगारी जैसी, ठीक है। तो डेफिनेटली इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है, बट वुडन और प्लास्टिक के ऊपर भी अगर आपको करंट फील हो रहा है, स्पार्क फील हो रहा है, तो ये आपके अंदर जो दिव्य ऊर्जा है वो एक्टिवेट हो रही है, ठीक है। ये इंडिकेशन है कि आपके अंदर जो दिव्यता वास करती है वो एक्टिवेट हो गई है। सब उल्टा आपके हेटर्स से चिढ़ने लगे हैं। हम्म, सो आपके हेटर्स से चिढ़ने लग गए हैं लोग, ठीक है। आपके हेटर्स ने हो सकता है आपके बारे में गलत बातें फैलाई हों, उल्टी सीधी बातें आपके बारे में करते हों, ठीक है। तो लोग उल्टा उनसे ही चिढ़ने लग गए हैं। ओके, जेलस हस्बैंड, तो किसी के हस्बैंड जेलस हैं, ठीक है, उनको बहुत जलन होती है, किसी के हस्बैंड को बहुत जलन होती है। हम्म, okay okay. Spirits talk to you and you can hear them. Hmm, तो स्पिरिट्स आपसे बात करते हैं, ठीक है। हो सकता है दिव्य शक्ति, दिव्य आत्माएं आपसे बात करती हैं और आप उनको सुन सकते हैं, उनकी बात को समझ सकते हैं, ठीक है। आपको स्पिरिट्स की बातें सुनाई देती हैं। हम्म, ओके। तुम मेरे हो, तुम मेरी हो, आई ट्रूली लव यू. आपके पार्टनर आपके लिए ये मैसेज भेज रहे हैं, तुम मेरे हो, तुम मेरी हो, ठीक है। या फिर आ, किसी पर्सन को आपसे प्यार है, वो आपको सीक्रेटली ये मैसेज भेज रहे हैं। ओके, डॉक्टर, तो हो सकता है कोई डॉक्टर के पास जा रहा है या कोई डॉक्टर है, हो सकता है आपके पार्टनर डॉक्टर है।
ठीक है, आप खुद डॉक्टर हो, ये भी हो सकता है। I defend you behind your back. So आपके पीछे, आपके पीठ पीछे हो सकता है कोई आपकी तरफ से लड़ता है कोई, ठीक है, आपकी तरफ से कोई किसी से लड़ता है, कोई आपका साइड लेता है, आपका पक्ष लेता है, क्योंकि वो जानते हैं आप गलत नहीं हो, ठीक है। लव योर वॉइस, आपकी आवाज़ बहुत ज़्यादा पसंद है किसी को। Somebody really loves your voice. और कुछ समय पहले मुझे ये चैनलाइज मैसेज आ रहा है कि कुछ समय पहले आपको अपनी आवाज़ सुनना पसंद नहीं था, आपको अपनी खुद की आवाज़ से घृणा थी, ठीक है। ऐसा इसलिए था क्योंकि आपके ऊपर अटैक किए गए, स्पिरिचुअल अटैक किए गए, आपको बांध कर रखने की कोशिश करी गई, ठीक है। डार्क में आपको डार्क में रखने की कोशिश करी गई, आपके ऊपर साइकिक अटैक्स हुए, गंदी काली क्रियाएं करी गई आपके ऊपर। इस वजह से आपको अपनी आवाज़ अच्छी नहीं लगती थी, क्योंकि आपके जो हेटर्स हैं, जो नकारात्मक शक्तियां हैं, जो नेगेटिव शक्तियां हैं, उनको पता है कि आपकी आवाज़ बहुत ज़्यादा पावरफुल है, ठीक है। आपका जो थ्रोट चक्र है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, ठीक है। योर वर्ड्स, यहाँ पे मैसेज आया था, या यहाँ पे मैसेज आया था कि आपके जो वर्ड्स हैं वो बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं, आपके पास मैनिफेस्टेशन पावर्स है, ठीक है। आपके वर्ड्स में जो ताकत है वो नकारात्मक शक्तियों ने देख ली थी, ठीक है, उन्होंने पहचान ली थी, right. You will live your dream this year. So आप अपने सपने इस साल जिएंगे, ठीक है, अपने सपने इस साल आप पूरे करने वाले हैं, okay. Now they want to fix things with you, don't. आपको मना किया जा रहा है कि किसी के साथ भी कोई चीज़ ठीक करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि अगर वो पर्सन आपकी तरफ आएगा तो वो डेफिनेटली प्योर इंटेंशंस के साथ नहीं आएगा। आपके प्रति कुछ ना कुछ गलत भाव उस पर्सन के अंदर ज़रूर रहेंगे, ठीक है। ये चीज़ स्पिरिट्स को पता है और वो आपको बता रहे हैं, ठीक है। स्पिरिट्स आपको ये चीज़ें बता रहे हैं। हेटर्स की पहचान, आप जानते हैं कि उस इंसान के देखने के तरीके में मीन वाइब्स हैं, लालची नंबर वन है, बेईमान नंबर वन है, ओके। सो ये कुछ पहचान है आपके हेटर्स की। हम्म ये बहुत ज़्यादा लालची प्रवृत्ति के लोग हैं, ठीक है। आपके जो हेटर है, ये जो कोई भी पर्सन है, ठीक है, ये किसी पर्टिकुलर पर्सन, कोई एक हेटर है आपका जो बहुत ज़्यादा लालची है, बहुत बेईमान है, ठीक है, आपकी चीज़ों को, आपके अधिकारों को भी छीन लेने वाला, ठीक है, बहुत ज़्यादा लालच जिस पर्सन के अंदर है और आपको बहुत ज़्यादा घृणा की नज़रों से देखता है, ठीक है, बहुत मीन वाइब्स हैं। देखने का जो तरीका है ना उस पर्सन का आपके तरफ, वो बहुत ही गंदी, बहुत ही नफरत की नज़रों से वो पर्सन आपको देखता है।
ठीक है, या देखती है, जो कोई भी है, मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, इट्स अबाउट एनर्जी, ठीक है। यू आर मिस्टीरियस, आप बहुत रहस्यमयी हैं। आप रहस्यमयी इसीलिए ना क्योंकि आप दैवीय ऊर्जा कैरी करते हैं, ठीक है, दिव्य शक्तियां आपके साथ रहती हैं, दिव्यता आपके साथ है। You are mysterious. Okay, one last message. Hmm, someone around me hates you. Okay, so कोई आपको बताना चाहता है, ठीक है, कोई ये चीज़ आपको बताना चाहता है कि उनके आसपास कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपसे नफरत करता है, जो आपको पसंद नहीं करता आपको, ठीक है, जो आपके प्रति गलत भाव रखता है, कोई आपको ये चीज़ बताना चाहता है, उनकी तरफ से ये मैसेज आ रहा है। Okay, I am taking one more. Multi talented, I told you आप वर्सेटाइल हैं, हरफन मौला हैं, कंफर्मेशन, ठीक है, आप बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हैं हर स्किल में, आपके पास बहुत सारी स्किल्स हैं, ठीक है। सो देखते हैं आपके लिए क्या लेटर्स और नंबर्स आ रहे हैं, ठीक है। Let's see. Hmm, okay, N B, I am listening bank, ban, ठीक है, हो सकता है बैन कर दिया गया है या इन लोगों को, आपके एनिमीज को बैन कर दिया गया है आपकी लाइफ से। E ten, hmm, I am listening ten billion, I don't know why I am listening that, या ten billion, okay. Brighton, number two, twenty nine किसी का बर्थडे हो सकता है, twenty nine, ninth of February हो सकता है किसी का बर्थडे होता हो, सेकेंड सितंबर किसी का बर्थडे होता है, ट्वेंटी सिक्स हो सकता है किसी का बर्थडे होता हो, six of February, twenty six of September, twenty six of May, hmm, okay, July, July month में किसी का बर्थडे होता हो, right, five nine seven, okay, October month में हो सकता है किसी का बर्थडे होता हो, twenty six of September, twenty six of May, twenty six of July, hmm, right, seven sixteen twenty five हो सकता है इन डेट्स को आपका बर्थडे होता हो। गल्फ, ओके, कुछ गल्फ कंट्रीज की बात हो रही है, maybe someone is watching from Gulf countries, ठीक है, यूएई, हम्म, ओके, किसी का नेम है सुंदर, ओके, राइट, सुंदर, हम्म। सुंदरी। ब्रू ओके कुछ ब्रू आ रहा है, हो सकता है कोई कॉफ़ी शॉप में है, कोई कॉफ़ी कॉफ़ी वगैरह पी रहा है। Somebody is having coffee okay कोई टीवी देख रहा है। हम्म वॉचिंग टीवी के जो ओके आरजे जेलो okay I am listening frightened तो आपके एनिमीज डेफिनेटली फ्राइटेंड हैं, ठीक है, डरे हुए हैं। हम्म frightened okay I am listening refrigerator कोई रेफ्रिजरेटर खरीद रहा है? या ओके ब्रिज हम्म कुछ ब्रिज की बात हो रही है। ब्रिज या something about bridge hmm bridge new bridge कुछ ओके कैंट आरओ कुछ किसी का आरओ खराब हो गया है या कुछ आरओ का नेम आ रहा है, किसी के आरओ से रिलेटेड कुछ बात है, कुछ एसयूवी, बहुत सारी चीज़ों के नाम आ रहे हैं यहाँ पे। कुछ ग्रो, ग्रो आ रहा है, लेट ग्रो, हम्म कुछ let grow, DJ, RBI, Reserve Bank of India, hmm W W F, कुछ लड़ाई झगड़े हो रहे हैं कहीं, कुछ लड़ाइयाँ हो रही हैं। एन टी, ओके एक नेम आ रहा है यहाँ पे, नीता, रीता, हम्म रीत, रीत नेम आ रहा है, जेडी, ट्राइब, सम कुछ ट्राइब की बात हो रही है, ट्राइब, हम्म ट्राइब, जलन, यस, बहुत ज़्यादा जलन है किसी को, ठीक है, बहुत ज़्यादा जलन है किसी को कुछ, ठीक है। सो यस, डेफिनेटली आपके अंदर डिवाइन पावर्स है, ठीक है, दिव्य शक्तियां हैं, दिव्य ऊर्जा आपके अंदर है, आप डेफिनेटली डिवाइन हो, ठीक है, divine peace in this world, चलती फिरती दैवीय शक्ति आप हो मनुष्य के रूप में। ओके, सो ये कुछ लेटर्स और नंबर्स आ रहे हैं, राइट। आपको बेटर पता है ये कहाँ पर आपसे रिलेट कर रहे हैं, क्या चीज़ आपको बोल रहे हैं। मैंने आपको कुछ हिंट्स देने की कोशिश करी, सो आपको बेटर पता है ये कहाँ पर क्या इंडिकेशन दे रहे हैं आपको, ठीक है फ्रेंड्स। सो इसी के साथ मैं ये रीडिंग कंक्लूड कर रही हूँ friends. Thank you so much, thanks a lot, and I hope and pray for the best for all of you. And uh, आप सब छोटे छोटे जीव जंतुओं की ज़रूर सेवा करिएगा, पशु पक्षियों का, पेड़ पौधों का ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैं मिलती हूँ आपसे अगली रीडिंग में, राइट। Thanks a lot.